नमस्कार बच्चों, आज की क्लास में स्टार्ट करेंगे difference between asexual reproduction and sexual reproduction. पिछली क्लास में मैंने आप लोगों को बताया था कि sexual Reproduction और Asexual Reproduction के बारे में। आज हम उसके बारे में डिफरेंस जो अंतर है उसको जानने का प्रयास करेंगे। तो चलते हैं पाँच दस मिनट के अंदर में इस टॉपिक को पूरा करते हैं और आप फिर इसके बाद अगला नेक्स्ट टॉपिक जानेंगे और समझेंगे, पढ़ेंगे। चलो जरा देखते हैं। तो सबसे पहले आप एक तरफ लिख लें Asexual Reproduction और एक तरफ लिख लें आप sexual Reproduction. बच्चों, मैंने पिछली क्लास में आपको, जो पिछले लेक्चर में मैंने आपको sexual Reproduction, Asexual Reproduction के बारे में कुछ पॉइंट्स मन से बताए थे और आप लोगों ने उस चीज़ को जाना भी था। अब हम नोट्स के अकॉर्डिंग समझ रहे हैं, नोट्स में क्या लिखा हुआ है, इस चीज़ को पढ़ेंगे और जानने का प्रयास करेंगे। तो सबसे पहले इधर सुने, Asexual Reproduction में क्या लिखा हुआ है जरा सुने। Only one parents is involve in reproduction. तो बताइए इसमें कितने पेरेंट्स पार्टिसिपेट होते हैं? वन। इसमें कितने होते हैं बताओ भैया? टू। इसमें क्या लिखा हुआ है? Usually two parents participate in this, ठीक है, in the process of reproduction. बच्चों इसमें एक चीज लिखी है नोट्स में, क्या लिखा है? In some bisexual organisms both the gamete are produced by, ठीक है, सेम पेरेंट्स। जैसे कि आप लोगों ने सुना होगा, पढ़ा होगा, यूनिसेक्सुअल, ठीक है, एनिमल भी होते हैं, ठीक है, और यूनिसेक्सुअल तो भैया फ्लावर भी होते हैं, ध्यान रखें कुछ फ्लावर बाइसेक्सुअल भी होते हैं और एनिमल भी बाइसेक्सुअल होते हैं। जैसे कि हम अर्थवॉर्म की बात करें, केचुआ की, वो बाइसेक्सुअल है, उसमें दोनों सेक्स प्रेजेंट है, मेल के भी और फीमेल के भी। तो केचुआ प्रोड्यूस करता है, ठीक है, टू गैमेट्स, मेल के भी और फीमेल के भी, लेकिन सेम पेरेंट्स है, ध्यान रखना। लेकिन गैमेट्स तो, गैमेट तो वो टू प्रोड्यूस कर रहा है, तो गैमेट्स आपस में मिल जाएँगे तो वो किसमें आ जाएगा? Sexual Reproduction में। ये बात इसमें लिखी है। चलिए इसमें बताइए दूसरा point, there is no formation and fusion of gamete. ना तो गैमेट बनते हैं और ना गैमेट का फ्यूजन होता है। इसमें क्या लिखा हुआ है? Formation and fusion of gamete are essential step of sexual reproduction. तो sexual Reproduction की आवश्यक प्रोसेस क्या है? इसमें एक तो गैमेट बनते भी हैं और गैमेट का फ्यूजन होता ही है। चल इसके बाद क्या लिखा है? It involve only mitotic division. कौन सा होता है इसके अंदर भैया? माइटोटिक डिवीजन केवल, जिसे माइटोसिस डिवीजन भी कहते हैं। इसमें कौन सा होता है? मियोसिस इज एन, ठीक है, integral part of sexual reproduction. In addition mitosis is also found. मतलब इसमें मियोसिस डिवीजन भी होता है और माइटोसिस डिवीजन भी होता है। चलिए इसके बाद इसमें आ जाइए नंबर चार point, genetic variation are not produce. इसमें आनुवंशिक विभिन्नताएँ देखने को नहीं मिलती हैं। इसमें क्या होगा? Genetic variation are created due to reduction division and random fusion of gametes. समझ पा रहे हैं आप? चलिए चलिए बच्चों, आपको मैंने बताया था, जरा सुने, जेनेटिक वेरिएशन इसमें प्रोड्यूस होती हैं, ध्यान रखना। मैंने तुम्हें एक बात बताया था कि जो गैमेट का फॉर्मेशन है वो कौन से डिवीजन का रिजल्ट है, मियोसिस डिवीजन, जिसे अपन रिडक्शन डिवीजन भी कहते हैं। चलिए अब इसके बाद एक बात और बता देता हूं, इसमें जेनेटिक वेरिएशन क्यों आ रहे हैं मालूम है तुम्हें क्यों आ रहे हैं? क्योंकि इसमें टू गैमेट्स का फॉर्मेशन हो रहा है और टू गैमेट्स आपस में फ्यूज हो रहे हैं, जिससे जाइगोट बनना है, फिर एम्ब्रियो बनना है। तो उस ऑफ स्प्रिंग में क्या आ रहे हैं, जेनेटिक वेरिएशन आ रहे हैं। चलिए प्रोजेनी इसमें आ जाइए, नंबर पांचवा point, progeny is morphological. Progeny का मतलब ही बच्चों संतान होता है, क्या होता है? संतान। तो progeny is morphologically and genetically similar to parents and themselves, मतलब जो संतानें होती हैं वो आकार के रूप से मॉर्फोलॉजिकली एंड जेनेटिकली वो अपने पेरेंट्स से कैसी होती है, सिमिलर। तो नहीं भैया इसमें होता है ऐसा, इसमें ऐसा नहीं होता है। तो क्या लिखा है, offspring are morphologically and genetically different from their parents and among themselves. चलिए इसके बाद इसमें आ जाइए, ये कैसा होता है, नंबर सिक्स पॉइंट सिंपल होता है, फास्ट होता है, एनर्जी एक्सपेंसिव प्रोसेस में बहुत ही कम एनर्जी लगती है। इसमें क्या है भैया, sexual Reproduction is complex है, स्लो है और कैसा है, एनर्जी एक्सपेंसिव प्रोसेस में ज़्यादा एनर्जी लगती है। It play no role in organic evolution, मतलब जो ऑर्गेनिक एवोल्यूशन में कोई रोल नहीं निभाता है। और ये क्या है, sexual reproduction play significant role in organic evolution through created, जैसे क्रिएशन ऑफ वेरिएशन। आपको मालूम है क्योंकि वेरिएशन का निर्माण होता है, आपको मालूम है जो कि ऑर्गेनिक एवोल्यूशन में हेल्प करते हैं। चलिए इसमें आपको बताया था reproductive unit are part of body या बड्स। इसमें जो रिप्रोडक्टिव यूनिट है वो कौन है, या तो बॉडी का कोई पार्ट्स होगा या बड्स होंगी। इसमें कौन है, गैमेट्स आर रिप्रोडक्टिव यूनिट। तो रिप्रोडक्टिव यूनिट कौन है इसके अंदर, गैमेट्स। समझ पा रहे हैं आप? तो आप बच्चों मैंने आप लोगों को डिफरेंस बिटवीन सेक्सुअल और ये sexual Reproduction के बारे में बता दिया है। अगर किसी बच्चे को समझ में नहीं आए तो मुझे ऑफलाइन क्लास में मैसेज करके व्हाट्सएप पर कमेंट में बता सकता है। और अगली जो क्लास है उसमें जो टॉपिक पढ़ेंगे, अब हम जानेंगे कि जो अगर स्पीसीज को कंटिन्यूशन रखना है तो उसके लिए रिप्रोडक्शन के क्या कैरेक्टर होने चाहिए। फिर हम उसके बाद पढ़ेंगे कि रिप्रोडक्शन के क्या बेनिफिट्स हैं। उसके बाद स्टार्ट होगा लाइफ स्पेन। तो आराम आराम से स्टार्ट करेंगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे अभी। तो आज के लिए इतना ही, बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।